नमस्तुभ्यम नमस्तुभ्यम नमाम्यहम हे मम सौहार्द रहे आर्यवर्त राष्ट्र देश के रहने वाले मेरे हम उम्र भाइयों, नौजवान साथियों, मेरे बड़ों, मेरे गुरुजनों, आप सभी को मेरा नमस्कार है, मेरा वंदन है। पुनः आपका फिर स्वागत करता हूं आपके पसंदीदा कार्यक्रम Nadi Vaidya Kayakalp के अंदर। आज आपके समक्ष मैं एक अन्य और वीडियो लेकर के आया हूं, जो कि जिसमें agnikarma किया गया है। एक ऐसा रोगी जिसको उंगली पर बार बार कुष्ठ बन जाता है, जिसको ड्राई एक्जिमा के नाम से आप आधुनिक चिकित्सा शास्त्र में जानते हैं, और कुछ समय पश्चात यह उसको पुनः वापसी आता है और फिर स्किन का फटना शुरू हो जाता है और फटने के बाद वहाँ से पानी का रिसाव शुरू हो जाता है। तो इस बारी उस ऐसे घाव पर उस पर agnikarma चिकित्सा की गई, जो कि हमारी पाँच हज़ार वर्ष पुरानी विधा है, और वह इतनी उस समय पर भी इतनी सम्मत थी कि लोग उसको करते थे या ऋषि मुनि जो उसको करते थे, और उसके द्वारा करने के पश्चात दोबारा रोग पुनः वापसी उस स्थान पर नहीं आता था। तो एक वीडियो अभी आप आगे देखेंगे कि किस प्रकार से agnikarma चिकित्सा की जा रही है।
ये एक रोगी मेरे पास आया जिसके उंगली पर, जैसा आप ये इस वीडियो में देख पा रहे हैं, ये एक एक्जिमा टाइप सा, ड्राई एक्जिमा सा हो जाता है, जो चरम कुष्ठ के अंदर कुष्ठ व्याधि में हमारे आचार्य ने इसको इसका व्याख्यान किया है। तो आज हम इसको ऐसा होता है कि इसको यह सात आठ महीने बाद पुनः इस स्थान पर ऐसे ड्राइनेस आती है और उसके बाद इसमें सूखना होता है और फिर मवाद पीवीसी निकलनी शुरू हो जाती है, एक प्रकार का ड्राई एक्जिमा सा स्टार्ट हो जाता है। तो आज दोबारा यह छः महीने के बाद इस रोगी को दोबारा आया है, तो इस पे आज हम agnikarma करके इसको ख़त्म करने जा रहे हैं। तो आगे का वीडियो हम आपको दिखाते हैं।
करता रहे पिछले पाप कर्मों का भुगतान वो भुगता रहे। शुभ कर्म करते अगर पा रहे अगर पा रहे, पिछले पाप कर्मों का भुगतान वो भुगता रहे। मत उठाइए पिछले बोझ उतारिए, गलतियों से बचते हुए जिंदगी गुजारिए। मत उठाइए पिछले बोझ उतारिए, गलतियों से बचते।
गच्छामि पुनर्मिलनाए जा रहे हैं पुनः इन्हीं भावों के साथ आप सुखी रहें, स्वस्थ रहें, समृद्ध रहें और याद रहे, यह वीडियो जो मैं आपसे शेयर कर रहा हूं यह उन आयुर्वेद के स्नातकों के लिए हैं जो कि agnikarma चिकित्सा को सीखना चाहते हैं। और मेरे दर्शकों को मैं यह बताना चाहता हूं कि इस प्रकार की वीडियो को देखकर आप अपने आप इनको घर पर ना आजमाएं। यह सिर्फ आयुर्वेद के स्नातकों के लिए है ताकि वह इसको सीखकर agnikarma अपने रोगियों को कर सके और ऐसी चिकित्सा जो पाँच हज़ार वर्ष पुरानी हमारी जो विधा थी उसको पुनः इस आधुनिक काल में भी जीवन में अपना सकते हैं और ऐसी चिकित्सा को रोगियों तक पहुंचा सकते हैं।